Welcome to मधुवन पशु सेवा केन्द्र।
आज हम सीखेंगे जंतुओं में लैंगिक जनन। हम जानते हैं कि लैंगिक जनन में दो लैंगिक भाग लेते हैं, नर युग्म यानी मेल गैमेट, मादा युग्म यानी फीमेल गैमेट का निषेचन यानी फर्टिलाइजेशन होकर जाइगोट उत्पन्न होकर नए जीवन में विकसित होता है। मेल शुक्राणु में इस तरह छोटी संरचना होती है जिसमें अनुवांशिक पदार्थ होती है तथा एक लंबी पूंछ होती है जिसकी सहायता से वह मादा जनन कोशिका तक पहुंचता है। मेल शुक्राणु के लिए टेस्टोस्टेरोन हार्मोन उत्पन्न होता है जो शुक्राणु का उत्पादन करता है। कृत्रिम गर्भाधान के लिए साइंटिस्ट इसी छोटी सी शुक्राणु को एकत्रित कर इस तरह की स्ट्रा में मशीनों द्वारा एकत्रित करते हैं। इस स्ट्रो को सुरक्षित रखने के लिए लिक्विड नाइट्रोजन का प्रयोग करते हैं जो इस तरह की कंटेनर में रखा जाता है। कृत्रिम गर्भाधान करने के लिए हमें फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की पूर्णतः नॉलेज होना चाहिए। अतः अब हम फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स का अध्ययन करते हैं। इसका आकार इस तरह का होता है, इसमें एक अंडाशय होता है, ओवरी, अंडवाहिका या फैलोपियन ट्यूब, ओवरी डक्ट, गर्भाशय होती है, ग्रीवा सर्विक्स, योनि वैजाइना ओवरी में होते हैं। मादा जनन कोशिका अर्थात फीमेल जर्म सेल, अंड कोशिका, यह एस्ट्रोजन उत्पादन करता है। हम पशु के ऑर्गन के बारे में बात कर चुके हैं। अब एआई की तरफ चलते हैं। पशुपालक गाय को अच्छी तरह बांध रहे हैं। गाय जब देख लें कि बंधी हुई है तो हम सीमेन बनाना चालू कर देते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं सीमेन बन रही है। सीमेन बनाने के लिए जो हमने पानी यूज किया है वह सैंतीस डिग्री सेल्सियस था, क्योंकि नाइट्रोजन में जो उपस्थित सीमेन रहता है उसका टेम्परेचर माइनस एक वन नाइन सिक्स डिग्री सेल्सियस होता है। अब हम सीमेन को 90 डिग्री पे के कोण के अनुसार ही काटेंगे, यानी सीधा काटेंगे। अब सावधानी पूर्वक शीत लगाएंगे।
हमारा ए आई गन कंप्लीट हो गया है। ए आई करने के लिए आगे बढ़ेंगे। इससे पहले आपसे आग्रह है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को ऑन कर लें व वीडियो को लाइक करें। ए आई करने से पहले हम गोबर को अच्छी तरह बाहर निकाल लेंगे। फिर सावधानी पूर्वक देख रहे हैं जो सर्विस होता है उसे अंदर हम पकड़ लेंगे। पकड़ने के बाद धैर्यता से अंगूठे के सहारे आगे बढ़ेंगे और सीमेंट को पुश कर देंगे। देखिए सीमेंट को पुश कर रहे हैं, थोड़ी देर छोड़ देंगे। अगली वीडियो में फिर हम मिलेंगे। Thank you.